नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pbc Cricket पर। पिछले डेढ़ सालों से क्रिकेट के मैदान में एक ऐसा तेज गेंदबाज बिल्कुल ही गायब हो चुका है जिसके कमी के चलते क्रिकेट कुछ अधूरा सा लग रहा है। फिर चाहे वो दो हज़ार इक्कीस का I P L, दो हज़ार इक्कीस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप या फिर दो हज़ार बाईस का I P L भी हमें बिल्कुल ही बेरंग सा नजर आया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं इंग्लिश तेज गेंदबाज Jofra archer का। हमारी पिछली वाली वीडियो में हमने ये बात बताई थी कि आखिर Jofra archer कहाँ है, क्या कर रहे हैं, उनको कौन सी इंजरी हुई है और कब तक वो वापसी कर सकते हैं। लेकिन इसी बीच पिछले कुछ दिन पहले ही एक ऐसी खुशखबरी आई है जिसे सुनकर पूरे क्रिकेट फैंस खुशी से झूम उठेंगे। जी हां दोस्तों, Jofra archer बहुत जल्द क्रिकेट के मैदान में वापसी करने वाले हैं। दरअसल आज से कुछ दिन पहले ही Jofra archer की I P L franchise mumbaiindians ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया हैंडल में Jofra archer की एक वीडियो अपलोड कर दी थी जिसमें Jofra archer साफ तौर पर प्रैक्टिस करते हुए हमें नजर आए। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में हम क्लियरली ये बात देख सकते थे कि Jofra archer किस तरह से नेट्स में गेंदबाजी कर रहे थे। और जब से ही ये वीडियो क्रिकेट फैंस के पास पहुंची होगी तब से ही सारे क्रिकेट फैंस के मन में एक सवाल तो जरूर चल रहा होगा कि क्या Jofra archer अब से कुछ दिनों बाद ही शुरू होने वाला टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार बाईस से ही अपनी वापसी करेंगे। लेकिन आपको बता दें कि टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार बाईस से ही वापसी करना Jofra archer के लिए बहुत ही कठिन होगा, क्योंकि इंग्लैंड के क्रिकेट बोर्ड ने इंग्लैंड की टीम की घोषणा भी कर दी है टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए, जिसमें Jofra archer शामिल नहीं है। लेकिन हम सभी क्रिकेट फैंस इस बात से जरूर रूबरू है कि इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड की कोई भी भरोसा नहीं है, क्योंकि दो हज़ार उन्नीस का जो आई सी सी विश्व कप था उसमें भी Jofra archer इंग्लैंड की टीम का हिस्सा नहीं थे, लेकिन उन्हें शामिल करने के लिए ई सी बी ने अपने रूल्स में बहुत बड़े बदलाव कर दिए थे, जिसके चलते Jofra archer फिर से इंग्लैंड की टीम में शामिल हो गए थे और उन्होंने किस तरह से सुपर ओवर में इंग्लैंड को चैंपियन भी बनाया था। Jofra archer के बारे में ये सारी कहानियां अगर आपको मालूम नहीं है तो हमारे चैनल में हमने Jofra archer की बायोग्राफी वाली वीडियो अपलोड कर रखी है, आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स से उसे देख सकते हैं, क्योंकि हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक डाल दी है। पर फिर भी दोस्तों, Jofra archer को ई सी बी इतनी आसानी से इस बार टी ट्वेंटी विश्व कप में शामिल नहीं कर पाएगी, क्योंकि Jofra archer हाल फिलहाल में ही अपनी इतनी लंबी इंजरी से उभर कर आए हैं। भले ही Jofra archer नेट्स में अच्छी खासी गेंदबाजी करते हुए नजर भी आए हैं उस वीडियो में, लेकिन फिर भी उन्हें थोड़ा वक्त ई सी बी जरूर देना चाहेगा, क्योंकि आई सी सी वर्ल्ड कप जो पचास ओवर का होता है वो भी दो हज़ार तेईस में आने वाला है। तो दोस्तों, अब तो ये भी खबरें आने लगी है कि Jofra archer भले ही टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार बाईस में इंग्लैंड टीम का हिस्सा ना हो, पर फिर भी I P L दो हज़ार तेईस से पहले या कहूं दो हज़ार तेईस की शुरुआती हफ्तों में ही या शुरुआती महीनों में ही इंग्लैंड टीम का हिस्सा बन जाएंगे। तो दोस्तों, ये बात तो पक्का हो चुका है कि दो हज़ार तेईस के I P L में और दो हज़ार तेईस के आई सी सी विश्व कप में हमें Jofra archer खेलते हुए नजर आएंगे।